नमस्कार जैहिं दोस्तों चलिए जानते हैं आज की देश दुनिया की महत्तपूर्ट ताजा और बड़ी खबरें और आप देश के किस चिले या राजिसे इस वीडियो को देख रहे हैं कॉमेंट में जरूर बताएं महराष्ट विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी नवनीत राड़ा भाजपा से मिला राजसभा का आश्वासन जीहां बताते चले अमरावती जिले के बड़नेरा से निर्दली विधायक रवी राड़ा ने सुक्रवार को कहा कि उनकी पतनी नवनीत राड़ा महराष्ट विधानसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी क्योंकि भारती जनता पार्टी ने उन्हें राजसभा की सदसता का आश्वासन दिया है मौझूदा विधानसभा का कारिकाल 26 नुवंबर को खत्म हो रहा है वहीं महराष्ट में चुनाव को लेकर तयारियां तेज हो लेबनान में तबाही का मंजर इस्राइल को नरसंगारक बताकर इस देश ने संबंद खत्म करने का किया ऐलान इसराइल लगातार हिजबुला को निशाना बना कर लेबनान में हमले कर रहा है जिससे वहां कई लोगों की जाने जा रही है इसी बीच गाजा में फिर से किये गए हमले पर निकारागुआ ने नाराजगी जाहिर की और इसराइल के साथ अपने संबंद तोड़ने का ऐलान किया है बताते चले कि निकारागुआ की उपराष्ट पती रोसारियों मुरीलों ने इसराइल की नितन्याहु सरकार को उन्होंने फासिवादी और नरसंगारक करार दिया वहीं निकारागुगा के राष्ट पर दैनियल ओर्टेगा ने इसराइल के फलस्तिनी चेत्रों पर हमलों की कडिया लोच न की गाजा पर इसराइल की लगातार हो रहे हमलों से नाराज होकर उन्होंने इसराइल से रिष्टे खत्म करने का आदेश दिया न्सीपी नेता बाबा सिद्धी की गोली मार कर हत्या अजित पवार ने दिया बड़ा बयान जीहां बता दे कि महराश्ट में विधान सबाचुना उसे पहले शनिवार की रात फाइरिंग का मामला सामनी आया शहर के बांदरा इलाके में न्सीपी अजीत पवार गुटके नीता बाबा सिद्धी की पर फाइरिंग की गई इस फाइरिंग के बाद बाबा सिद्धी की को लीलावती अस्पताल में भरती कराया गया आला कि थोड़ी ही देर बाद लीला वजिवती अस्पताल ने उनके मौत की खबर की पुष्ट कर दी बताया जा रहा है कि बाबा सिद्धी की को उनके बेटे के आफिस के पास ही गोली मारी गई है पुलिस ने अभी तक दो बदमाशों को गिरिफतार किया जबकि एक अन्य ब पूरसांसत प्रवीड निशाद के एक बयान ने यूपी का सियासी पारा भी बढ़ा दिया है उपचुनाओ से पहले बीजेपी की मुश्किले बरती नजरा रही है पूरसांसत प्रवीड निशाद ने उपचुनाओ से पहले बढ़ा बयान दिया है जब प्रवीड निशा से सवाल किया गया कि चर्चा है कि निशाद पार्टी को ना बजवा मिलेगी ना कटेहरी मिलेगी इस पर उन्होंने कहा कि निशाद की संख्या बहुत जादा है कटेहरी और मजवा विधानसवा में और मजवा के साथ साथ पूरे प्रदेश में आबादी है 24.75 फीसी राजगी होगी और बीजेपी को इसका सामना करना पड़ सकता है इरान की खुली धंकी कहा हमारे खिलाफ इसराइल की मदद मत करो वरना अगले नंबर पर तुम हो इरान ने अमेरिकी सहयोगियों खास कर तेल समरत देशों को खुली धंकी दी है कि अगर उनके हवाई छेतर का इस्तेमाल तेहरान के खिलाफ किया गया तो इसके गंभीर पर नाम होगे दवाल स्ट्री जर्नल की एक रिपोर्ट के मताबिक धंकियों ने अरब देशों को जो बीडेन प्रशाशन को ये बताने के लिए उकसाया है कि वे इरान पर किसी भी हमले में सहायता नहीं करेंग तर सहित कई देशों को धंकिया दी हैं जिन में से सभी में अमेरिकी शैनिक हैं अपसरों ने कहा कि इन देशों ने बिडेन प्रशाशन को सूचित किया कि वे नहीं चाहते कि उनके सैने बुनिया दी ढाचे या हवाई छेतर का उपियोग अमेरिका या इसराइल दौरा इर के पांच और नए जिलों के लिए भरती हित विग्यापन जारी किया गया है इन नए जिलों के जरिये विग्यापन प्रकाशित हुआ है उनमें हर दोई कुशी नगर जालौन बुलंद शहर बारा बंकी शामिल हैं वहीं बता दे कि आंगन बाड़ी में यूपी के लिए 23,7 233 पदों पर भरती होनी है इस भरती के लिए केवल महिला अभ्यरती ही आवेदन कर सकती हैं आर जीकर कांड पर मोहन भागवत के बयान से भड़की टीमसी कहा मड़िपूर उत्राखंड और यूपी पर क्यों साधी जुपी जीहां बता दे कि त्रणमोल कांग्रेस ने शनिवार यानी 12 अक्तूबर को आर जीकर रेप मडर केस पर दिये बयान पर तीकी प्रतिक्रिया दी उन्होंने उन्हें भारती जंता पार्टी की इसपष्ट आवाज करार दिया न्यूज एजेंसी एनाई के मुताबिक टीमसी निता कुडाल घोश ने सवाल उठाया कि आर एसेस प्रमुक ने मड़पूर उत्तरा खंड और उत्तर प्रदेश की घटनाओं पर कोई टिपड़ी क्यों नहीं थी कि नागपूर में कारिक्रम को संबोधित करते हुए आर एसेस प्रमुक मोहन भागवत ने कौलकाता के आरजिकर अस्पताल और कॉलेज में हुई रेप मर्डर घटना की निंदा की और इसे अपराद और राजनीती के गट जोड का शर्मनाक मेल बताया उन्होंने न्याय मे देरी और पशिम मंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर जी पर अप्रत्यच्छ हमला भी किया भागवत ने कहा कौलकाता के आरजिकर अस्पताल में जो हुआ वा शर्मनाक है लेकिन यह कोई अकेली घटना नहीं है उन्होंने कहा हमें सतर्क रहना चाहिए कि ऐसी घटनाय ना ह लेकिन इसके बाद भी जिस तरह से चीजों में देरी हुई है अपराधियों को बचाने की कोशिस की गई या अपराध और राजनीती के घट चोड का नतीजा है या विशाक्त संस्कृति हमें बरबाद कर रही है इंडी घटबंदन बदल सकता है नेता विपक्ष राहुल की हो सकती है छुट्टी बीजेपी का दावा बादी जनता पार्टी ने शुक्रवार को दावा किया कि विपक्षी इंडिया घटबंदन के घटक दल इस बात पर विचार कर रहे हैं कि लोकसबा में विपक्ष के नेतापद की जिम्मेदारी बारी-बारी से सभी को मिले पा पाजपासानसद बासुरी सुराज यहां एक समवादाता सम्मेलन के दोरान पूछे गए एक सवाल के जवाब में या बात कही उन्होंने कहा कि विपक्षी दलों में कई नेता हैं जो विपक्षी के नेता की जिम्मेदारी समालने में शक्षम है लेकिन फैसला उने लेना है क्योंकि यह उनका आंतरिक मामला है स्वराज ने कहा हां बिलकुल मैंने भी यह सुना है कि विपक्ष के नेता के पद को बारी-बारी से करने की बात चल रही है लेकिन मैं विनमर्ता से कहूंगी कि यह विपक्ष का आंतरिक मामला है इसलाम में म्यूजिक हराम फिर भी साओधी अरब के स्कूलों में 9000 महिला म्यूजिक टीचर्स की होगी नियुकती जी हाँ बता दे मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक साओधी अरब की सिक्षा पडाली में बड़ा बदला होने वाला है साओधी एजुकेशन मिनिस्ट्री ने हाल ही में गोशना की है कि किंडर गार्टन और प्रैमरी स्कूल के सिलेबस में म्यूजिक एजुकेशन को शामिल किया जाएगा इस फैसले के तहए देश भर के स्कूल में 9000 से जादा महिला म्यूजिक टीचर्स की नियुक्त की जाएगी हलाकि इस कदम के बाद साओधी अरब में व्यापक विरोध हो रहा है खास कर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मदर्सों को बंद करें फंडिंग मदर्सा बोल्ड भंग करें एंसीपी सियार चेयर्मेन ने लिखा सभी राज के सचियों को पत्र कहा यहां नहीं मिलती बच्चों को उच गुडवत्ता वाली सिक्षा बता दे कि प्रियांक कानुनगों ने सिफारिस की है कि प्रदी सरकारो दौरा मदर्सों को दिये जाने वाले फंड रोक लगे मदर्सा बोल्डों को भी जल्द बंद किया जाए राश्टी बाल सरक्षड आयो के चेर्मेन प्रियांक कानुनगों ने मदर्सों को राजी सरकारों दोरा मिलने वाले फंड को बंद करने की सिफारिस की है इस बावत उन्होंने सभी राज्यों के मुख्य सचियों को पत्र भी लिखा है अपने पत्र में प्रियांक ने मदर्सों के बारे में NCPCR की एक रिपोर्ट का भी हवाला दिया है शुक्रवार यानी 11 सितंबर 2024 को जारी इस पत्र में प्रियांक कानुन्गों ने गैर मुस्लिम छात्रों को मदर्सों से निकाल कर सरकारी स्कूलों में भरती कराने की जरूरत पर भी जोर दिया प्रियांग कानुनगों का या पत्र सभी राज्यों सहित केंदर शासित प्रदेसों के प्रमुक मुक्य सचियों और प्रशास्कों को संबोधित है उन्होंने पत्र की शुरुवात में ही NCPCR की एक रिपोर्ट का हवारा दिया है जिसका नाम आस्था के सनच्च की अधिकारों के उत्पीड़क बच्चों के समयधानिक अधिकार बनाम मदर से है उन्होंने दावा किया है कि बच्चों के मौलिक अधिकारों और अर्प संख्यक समुदाय के हक के बीच एक विरोधा बाज जैसा दिख रहा है इसकी वज़े उन्होंने बताते हुए लिखा है कि मदर सों में पढ़ने वाले छात्रों को उच्च गुर्वत्ता वाली शिक्षा नहीं मिल पा रही है वहीं अपने इस पत्र में प्रियांग कानून गों ने आगे सिफारिस की है कि प्रदेश सरकार दोरा मदर सों को दिये जाने वाले आर्थिक मदद पर रोक लगाई जाए इसी के साथ राज में चल रहे मदर सा वोर्डों को भी बंद किया जाए इन सिफारिसों के साथ मदर सों में पढ़ने वाले सभी गैर मुस्लिम छात्रों को चिन्नित करते हुए सरकारी स्कूलों में भरती करवाने के लिए भी कहा गया है प्रियां कानून गों के मुताबिक ऐसा रोड मैप बनाया जाए जो देश के सभी बच्चों के भविस्य के लिए अनकूल माहौल बनाए अजेज जडेजा आप कहलाएंगे जाम साहब जामनगर राजगराने के बनाए गयवारिस जी हाँ बताते चले की पूर क्रिकेटर अजेज जडेजा को नवानगर का अगला जाम साहब गोशित किया गया है जिसे अब जामनगर के नाम से जाना जाता है या गुजरात के कश्च की खाड़ी के दक्षडी टट पर एतिहासिक हालार छेतर में इस्तितिक भारती रियासत है नवानगर के महाराजा जाम साहब ने एक बयान में इस बात की पुष्ट की अजज़ जडेजा जिस जामनगर शाही परिवार से तालुक रखते हैं उसकी क्रिकेट में काफी समरद विरासत है वहीं बताते चले कि प्रतिष्ठित रडजी टॉफी और दलीब टॉफी का नाम जडेजा के रिस्तिदारों के के एस रंजी सिंग जी और के एस दलीब सिंग जी के नाम पर रखा गया है वहीं इस साल अगस्त में प्रधान मंतरी नरिंदर मूदी ने पूलेंड की यात्रा की दोरान वारसा में जाम साहब आफ नवा नगर इसमारक पर सुर्धानजली अरपित की थी जाम साहब आफ नवानगर इसमार गुजरात के नवानगर के पूर महराजा जाम साहब दिक्विजश सिंग जी रंजी सिंग जी के सम्मान में बनाया गया है जडेजा के पिता दौला सिंग जी जडेजा जामनगर लोकसभा से तीन बार सांसद रहे उनकी मा केरल के अलप ज्जा की मोलनिवासी है जडेजा का विवाह जया जेटरी की बेटी अधिती जेटरी से हुआ है और उनकी दो बच्चे एमन और हमीरा है